प्रोडक्ट वाइस डेटा है कस्टमर टाइप एक सेल्स पर्सन का नाम है और फिर जनवरी फरवरी वार चप्रेल यह आगे तक डेटा चलता चला गया दो तीन साल की सेल्स है इनकी ठीक है जी अलग अलग रीजन की अब मुझे यह डेटा को क्या करना डैशबूर्ड से जैसा कि इसमें देखेंगे तो इसमें यह जो मेरा पास यहां पर चार्ट है यह चार्ट मेरा इन फिल्टर्स पर वर्क करता है अलग अलग फिल्टर्स पर यहां से मैं स्टार्टिंग मन्थ और एंड मन्थ यहां से चूज कर सकता हूं रीजन पर मेरा फिल्टर है तो इस रसाब से फिल्टर होता रहता है पर जब यह जहां भी मैं कंट्रोल प्रेस करता हूं इसके लिए मैंने क्या करका अपनी डेटाशीट में सबसे नीचे कई सारे फॉर्म मुला लगा दिया और जन्वरी में रेक से फर्सन की कितनी यह सब करके यहां पर टोटल लाया और वो भी फिल्टर डेटा जैसे अगर मैं रीजन वाइस कर रहा हूं यहां टू करूंगा तो यह डेटा चेंज हो जाएगा यहां पर तीन फिल्टर चल नहीं मेरे रीजन प् है मेरा समिफ का एक फॉर्मूला लगा हुआ है कि एडेंटिफाई कर रहा है कि जन्वरी में इसकी कितनी सेल है इस फिल्टर के बेस पर जब रीजन इस तो स्टार का मतलब है सारा ओल सारे प्रोड़क्ट दिखा है कस्टमर जो है वो प्लैनेट यह कस्टमर है स्टार कहीं मैं अगर मैंने रेंज दे और इसमें क्राइटीरिया मैंने खाली स्टार दे दिया तो यह सब कुछ दे देगा प्राइट इसके अंदर कुछ इसी तरह से सारा ही पखलता है क्राइटीरिया यहां नहीं पखलता पर वैसे जिसे अभी सम्मिफ्स अब मैं क्या करता हूं अपने इस डेटा पर चीज बनाता हूं अब यहां पर इस से कोई मतलब नहीं मुझे इन तीनों से इन तीनों पर मैं लगाऊंगा फिल्टर, इसको फिल्टर के लिए आगे मैं चूज कर लेता हूँ, यहां लगा दूँगा, फिल्टर यह कहीं भी लगा दूँगा, अब सेल्स परसन के नाम पहले तो मुझे यूनिक लिस्ट चाहिए होगी, तो मैं क्या करूँगा, यूनिक दूपलिकेट्स करतीजे, तो आपको एक यूनिक लिस्ट मिल जाएगी, यह चाहरी बनने है, यह सेल्स परसन में आ गए मैरे सीधे-सीधे, ज़िए, अब मुझे क्या करना है, समिप्स का फॉर्मूला लगाना है, जिसमें सम रेंज मेरी एज जनवरी में, पूरी जनवरी वाली मैंने चूज कर लिए, ठीक है, ठीक है जी, सम रेंज यह हो गई, और क्राइटीरिया रेंज वन कौन सी हो गई, नेम वाली, तो नेम वाले मैंने चूज कर लिए, और इसमें क्राइटीरिया जो रहेगा मेरा वो यह नेम का रहेगा, तो पहला तो इससे बात बन गई सब्सक्राइब तो अभी हमने एक क्राइटीरिया ले लिया कि सबका टोटल हमको दिखाया भी यहां 75,000 सम्तिंग लिखा रहा है 75,000 दू इसको चेक करते हैं 75,000 दू ठीक है तो अभी यह क्या करेगा नाम के बेस पे ले रहा है फिलहाल यह सारा डेटा आगया मेरा तो नाम के बेस पे ले रहा है अब दूसरी बात थी कि मैंने फिल्टर लगाने हैं कुछ फिल्टर के लिए क्या करूंगा मेरे को एक लिस्ट चाहिए होगी लिस्ट कैसी अच्छा कस्टमर टाइप यह आपका वही है अब इसमें मैंने उसी प्रोसेस से यूनिक करके वैल्यू उठाई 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 हुए है बस इसमें मैंने क्या किया है कि इनके उपर एक स्टार्ट पूर्ट इसमें भी हटा दिया है हाँ इसमें भी हटा दिये सेम प्रोसीजर से बस इसमें मैंने क्या किया है यह स्टार लगा दिया है ठीक है जी स्टार का मतलब ऑल होता है अब समझे इसको समझे लीचे कि यह ओल है अब इसमें अगर हम जैसे सेल्स में हैं सेल्स में भी अगर हम स्टार एक और एड़ कर देंगे तो उसमें ऑल का भी आ सकता है अगर स्टार में अगर अगर नाम लिक रहा हूं क्राइटेरियो में अगर मैं स्टार डालता हूं तो क्या सबका नाम करीशन हो साथे ले लिए दो नॉर्मल सम पंख्शन बन जाएगा आपका और क्राइटिरीन ओल के लिए ठीक है अभ क्या है कि सबसे पहले अब यह उनम् इसमें जो होगा यह फर्स्ट पोजीशन, सेकिंड पोजीशन, थर्ड पोजीशन, फॉर्थ पोजीशन, फिफ्ट पोजीशन, इसी तरह से वर्क करेंगे, यानि कोई भी नंबर दूँ, मैं यहाँ, तो उसको इस लिस्ट में से उठा के दे, तो उसके लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा, एक इंडेक्स का फॉर्मूलर लगाना पड़ेगा, खाली रिफ्रेंस के लिए, हालाकि इसकी जुरूरत नहीं पड़ेगी मुझे, पर मै ठीक है जी, जैसे आप देख रहे हैं, यहां फर्स्ट पोजीशन पर आपका स्टार ही आएगा, यहां पर थ्री लिखता हूं, तो यह हो जाता है, हमारा प्रोड़क्ट दूसरा सिलेक्ट हो जाता है, इंडेक्स क्या करता है, पांच पर कुछ नहीं है, चार, इंडेक्स सर तो क्या कर रहा है, जैसे आप इसमें देखेंगे, तो पहली पोजीशन पर यहां लिखा होगा, वह उस नंबर की वैल्यू यहां पर दिखा देगा, तो पहले नंबर पर क्या है, स्टार है, अब हम प्रोड़क्ट वाले पर आते हैं, आप यहां वाले इंडेक्स पर देख यहां का लिखा है, थर्ड रो नंबर, वन, टू, त्री, लाइट सेबर लिखा हुआ है, वही आ रहा है, सुनाई नहीं दे रहा, संदीब, यह कह रहा है, तसर, कि यह जो आपका, यह जो सिलेक्शन है न, इसके अंदर जो पोजीशन है, हमारी वो इस तरह से हुई है, यहां डालूगा, उसी नंबर की वैल्यों यहां दिखा देगा, ठीक है जी, अगर मैं यहां का इंडेक्स फोर्मूला चेक करaufen, तो इंडेक्स फोर्मूला, तहला क्या होता है, एramble होता है, तो ऐ headache मैने यह ले लिया, दूसरा होता है, रो, रो नंबर, रो नंबर मैने यहा चैनल के अंदर जो स्टार है ठीक है इसी तरह से अगला वाला अगर हम देखते हैं यह वाला तो इसमें मेरा जो एरे है वह यह है और इसके अंदर जो रो नंबर है मैं यहां से ले रहा हूं यह तो थार्ड नंबर की वैंडेक्स नॉर्मली इंडेक्स है कोई हमने लिस्ट पकडा दी तो कि पहले नंबर की वैल्य दो दूसरे नंबर की दो तीसरे नंबर की दो यह करता है डीक है sisters इसमें किलाटी है कि इंडेक्सिंग हम जनरली करते किस लिए इसका फंक्शन क्या रहता अभी जो हम कर रहे हैं उसको पहले हमने इधर इंडेक्सिंग में क्यों कर रहा हूं देखिए अब मुझे कुछ फिल्टर लगाने अब जैसे समीफ का क्राइटीरिया तो मैंने यह से दे दिया नेम वाला ठीके जी एक क्राइटीरिया मेरा होता है कि जो कस्टमर टाइप है वो प्लैनेट हो ठीके जी तो समीफ में अगर मैं एक और क्राइटीरिया एड करता हूं कि जहां प्लैनेट किसे लोग वो दिखाए खाली अब देखिए मैं इसको करेक्ट कर रहा हूं इसको अब मैं आग प्राइटीरिया चूज करूंगा यह प्रोडक्ट वाला उन्हें प्रोडक्ट चूज करूंगा यहां से चूज कर रहे हैं अब देखें मैं इसको फॉर्मॉले करता हूं और अभी आप प्राइटीरिया एड हो चुका है कि जो कंसा क्राइटीरिया ? अब पर आप जैसे ही देख रहे हैं वैल्यू अब मुझे चाहिए सब की वैल्यू तो जैसे वन चूज करूँगा ओल आएगा और यह सारी की सारी वैल्यू आगई आगई आखिए दो चूज करूँगा तो एंटरप्राइजिस वाले की वैल्यू आगई ठीक है जी क्राइटीरिय कि मैं यहां पर एक लिस्ट बॉक्स लगा देता हूं कॉमबो बॉक्स लगा दिया मैंने एक कॉम्बो बॉक्स यहां कॉम्बो बॉक्स है इसके अंदर मैंने एक इन्पुट रेंज यहां से करवा दी यह प्रोड़क्ट की ठीक है जी सेल लिंक जो है मैंने यह वाला दे दिया तो अब क्या होगा इसके अंदर अभी इस मैंसे जो भी मैं चूज करूँगा उसके हिसाब से मेरा डेटा फिल्टर होना शुरू हो गया अब करेक्ट एल कीजने इस इसको उपर वाले से कंड्यक्ट करने के लिए यह उस्में एड करने के लिए हम करह रहे हैं साथ काम जो बहुड़कर वह डेटा से रिलेट़ीकी चार्ट तो बस एक पार्ट है, चार्ट से कोई मत्तब नहीं, चार्ट तो जो आप डेटा दोगे वही दिखाएगा, अब मैं मान लीजिए इस पर चार्ट लगा देता हूँ, तो मेरे को वो डेटा दिखाएगा जो मैं यहां से सिलेक्ट करता हूँ, क्योंकि वो समित के थू यहां से डेटा चेंज करता जा रहा है, अब ऐसे जैसा मैंने आपको दिखाया कि एक फिल्टर लगाया मैंने, ऐसे तीन फिल्टर लगाने मैंने, प्रोडक्ट वाइज और रीजन वाइज, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे समित पे वो लगाना पड़ेगा, एक और क्राइटीरिया, अभी कस्टमर टाइप कर दिया मैंने, अब यह मैं देता हूँ प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट का यहां से है, प्रोडक्ट का दे दिया मैंने, और क्राइटीरिया चूज कर दिया यहां से, पिक्स करता जा रहा हूँ मैं सबको, रीजन मैंने इदर स डिए भी हम लुष सकते हैं उसमें नाम भी हो सकता है और चाहिए पचास वायरियेबल चाहिए पचास वायरियेबल यह सकते हैं, अब सारा खेल यहां तो कोई भी इस तरहे का, अगर हमें डेश बूर्ड बनाना हो जहां वैरियेबल बहुत जदा हो, तो उस केस में, उस case में I think यही procedure रहेगा कि पहले हम at least एक sum if से एक criteria पहले fix कर ले बाद में जो बाकी variable से उनको filter करके इसके साथ add करते जाए formula to formula वैसा करना चाहिए हार एक में देखिए जहां पर आपको summarized value चाहिए तो वहां पर sum if average if वगएरा count if use कर सकते हैं जहां आपको summary चाहिए ठीक है जैसे यह हो गई एक summary हो गई और जहां पर आपको सिर्फ value ही चाहिए जैसे दिल्ली का chart दिखाना है फरिदाबाद का chart दिखाना है पूर्णा का महरास्टा का value वही चाहिए तो वहां पर हमें क्या लगाएंगे पूर्णा करते हैं यही नंबर सम कंट्रोल में पास करते हैं अब एक और चीज़ देखते हैं मैंने इस टैश्पोर्ट में यहां पर अभी मैंने जो वर्किंग कराई वो इनके लिए कराई एक तो प्रोड़क्ट वाला जो था आल ग्लू गन यह सब लाइट सेबर यह इसके लिए था कस्टमर वाला फिल्टर यहां पर और रीजन वाला फिल्टर यहां पर ठीक है अभी मैंने इसके लिए करवाया अब बात करते हैं इसकी स्टार्ट मन्त और एंड मन्त कर प्रोड़क्ट कस्टमर और रीजन उसमें आप एंड नमबर ऑप कंबिनेशन ले सकते हैं राइट ना अजी हाँ जी कोई वो नहीं है कितने भी ले सकते हैं नमबर सिस्टम में इसकी कंबिनेशन जो हैं अगर हम देखें तो थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री नाइन नाइन इन्टू फोर यह आपका ओज़ेगा चार अठे बतिस तीन सो चोबिस कंबिनेशन हम इसमें दिखा सकते हैं अभी इसके हिसाब से तो इतना ही दिखा रहे हैं अच्छा है ठीक है जी तो अभी बाकी चलते हैं इस पे अब यह देखते है इस टार्ट मंत वाला कैसे करना है क्योंकि उसके हिसाब से भी डेटा दिखा रहे हैं अब इसके डेटा में देखे क्या किया है वहां तक तो सब कुछ सही हुआ है यहां पर डेटा में इसी प्रोसीजर से ला रहा है हलो सर नेट का थोड़ा सा प्रोब्लम लग रहा है अधिरा संदेफ मेरा माइक तो यहां से तेज बता रहा है हलो अरे नेट बंद हो गया क्या है हलो कि इसके अंदर जो हमने अभी काम किया वो क्या किया यहां पर जन्वरी फर्वरी तो हमने सारे ही मन्त ले रखें कि पर्द्र यहीं से काम कर रहा है तो सब्सक्राइब हमक्ना इसके बाद कशिकि बात क्या करूं था हम很 होगता था हमसे है जो डीटा अना वो देट को हमने यहां पर लाना है जैसे मैंने आप 5 दिया आप डी यह इस डेट से लेकर इस डेट तक की डेट दिखाएगा यहां उसके इसाब से यह डेटा दिखा रहा है अब देखिए यह कैसे करना है तो हम कंट्रोल किस से किस को कर रहे है एक्चली जो उपर वाला फिगर है यहां प्लिक करते हैं और यहां चेंज हो जाता है तो कंट्रोल हम कैसे कर रहे हैं कौन से फर्मूला से अभी दिखा रहा हूं सर वह भी सब इंडेक्स मैच ही चल रहा है पूरी ले लेता हूं फॉर्मूला हा ताजिता ऑगांसे और यहां पर मुझे चाहिए इसस्टार्ड डेट का और एंड डेट aisटा है अधीर इसमें क्या है स्टार्ड डेट अडेट मैने कान ले रख्व है यहां पर स्टार्ट मंत का जो है और end month का यहाँ पर दो combo box है जिसके अंदर same dates मैंने डाल लखी है तो वो कैसे करेंगे इसके लिए इसकी भी हमें पूरी list चाहिए होगी क्या करेंगे यह जो month है इसको उठाके एक जगा list में वो कर लेंगे transpose कर लेंगे ठीक है जी क्योंकि इसी से हम वो भी लेंगे क्या नाम है controls में combo box में जब यह इस तरह से data आपका organize होता है मतलब रोज में तब ही लेता है अगर मैं यहाँ से selection देना चाहूं तो नहीं लेगा तो उसके लिए क्या करूंगा मैं यहाँ पर भी same वही procedure बनाना है कि एक डालूं तो यह वाली data जाए दो डालूं तो वही data जाए तो यहाँ जैसे कोई भी number है तो यहाँ पर हम index का formula लगा देंगे यह मैंने पूरा select कर लिया और row number जो है मैं उपर से choose कर लेता हूँ इसको date के format पर कर लेता हूँ क्योंकि date का ही है तो यह value आ गई अब मैं जैसे ही यहाँ पर change करता हूँ यहाँ पर change हो रहा है इसमें से मुझे वो index position उठा के दे दे रहा है ठीक है जी अब इसको मैं connect करूंगा combo box से अब इसके base पर यह data दिखाए ऐसा मुझे करना है तो सबसे पहले starting date को क्या करता हूँ मैं equal to करके यही से उठा लेता हूँ ठीक है जी अब क्या है कि starting date मेरी किस से control होने लगी अब दूसरे में मैंने बहुत simple चीज़ देनी है एक formula देना है इडेट का formula जो हमारे पास वो month जोड़ता है वन दिया तो यानि एक month जुड़के आ गया तो यह formula में लगा सकता हूँ यह formula में लगा सकता हूँ बस इस formula में मैंने जैसे अगर यहां से मैं change करता हूँ तो यह accordingly change जाएंगे अब मुझे यह चीज़ करने है कि जो end date से बड़ा ना हूँ वहां blank दिखा दे वस तो उसके लिए क्या करूँगा इसमें एक if का formula डाल दूँगा कि if e-date जो है अगर नमारी end date end date बड़ी है या वो है तो e-date का यही फार्मूला चला दे otherwise blank कर दे त्रीक है जी इसको fix कर देता हूँ इसको fix कर देता हूँ इसको fix कर देता हूँ अब इसको ले जाता हूँ drag करके जहां तक यह था वहां तक ले गया यहां कुछ प्रॉब्लम हाई ओक दे दूसरी चीज ड्रैग कर दी यह फार्मूला ड्रैग करना थी तो यह ड्रैग करके ले आया है यह वहां तक का डेटा दिखाने लगा हाँ एक मैंने गलाच चीज फिक्स कर दी क्योंकि इडेट तो हमेशा इसके बेस के बदलता रहेगा तो इसको फिक्स नहीं करना चीज़ यहां से अब ले जाता हूँ जहां तक था ठीक है जी अब यह क्या है कि वहां तक दिखा रहा है जैसे अक्टूबर 9 है वहां तक दिखा रहा है उसके आगे ब्लैंक दिखा रहा है और ब्लैंक में इडेट का फॉर्मूला काम नहीं करता है इसलिए आगे एरर दिखा रहा है इसमें किया कर देंगे एक इफ हरा का formular और देदेंगे जहां एरस से परहेच करना हूं वहां इफ हरा का formular देदेज़ यह भी हो गया अब मैं इसको यहां तक ले आया तो यहां से मैं कुछ वैली देता हूं तो यह मेरी कंट्रोल हो रही है वैसे कि वैसे ठीके सब्सक्राइब अब उपर वाला मन्त तो आ गया मेरा अब मन्त से मुझे डेटा उठाना है यहां नाम तो सेम ही है तो मुझे ज्यादा चिंता करने की जिरूत है नहीं तो मैं क्या करूंगा इसमें से यह चार वैल्ली उठानी है जहां मन्त का नाम मैच कर जाए ठीक है जी तो इधर लगा दूंगा इंडेक्स एरे जो है यहां मुझे इसमें से पता लगाना है कि यह कहां पर है अच्छा मैच मैच का पनुश्य मैच का लगेगा मैच में मुझे यह पता लगाना है कि यह यह जो वैल्यू है वही इंडेक्स पोजीशन अलाके देगाना मुझे यह जो वैल्यू है पार्शली तो पर लेता हूं वह इसमें कहां पे है कि मैच टाइब जीरो तो कि क्या है रजकें दिखा रहा है कि यहां पहली वैल्यू नहीं आई कि कॉमा इसको थोड़ा सा जब मैं इसको ड्रेक्ट करूंगा ते मुझे इंडेक्स पोजीशन बताने लगा कि यह वैल्यू कहां पे अब उस रो की वैल्यू मैंने उठानी है सारी ठीक है जी सेलेक्शन में यहां पर हम यूज कर सकते हैं ऑफसेट विशे मुझे मार्च की वैल्यू चाहिए तो ऑफसेट का मैंने फॉर्मूला लगाया और यहां से थर्ड बता रहा है मैंने यह चूज कर लिया इसको मैंने इसलिए चूज किया है क्योंकि जीरो रो और ज साथ करता है तो मैंने जीरो जीरो यहां डेड कर दिया अब यह जब भी बढ़ेगा जनवरी तो वन परवरी तो तू मार्च तो थ्री जो की एक्चुल होना ही चाहिए ठीक है सार तो रिफ्रेंस वो ले लिया दूसरा रोज यहां से तो यहां पर मैं फस्ट रो में काम तो पहली रो का डेटा यहां से उठा लेगा और कॉलम का डेटा जो है वो यहां से उठाएगा तो पैंसर सो तीन मार्च में जेम्स क्रिक का था तो पैंसर सो तीन मार्च में यह रहा ठीक है जी तो असल में यह फॉर्मूला लगाना है मुझे तो इसके अंदर बिल्ट कर देता हूं मैं, match के अंदर, match column के लिए यूज कर रहा हूं मैं, offset, reference जो रहेगा मेरा वो ये हो गया, fix कर दूँगा इसे, रोज, कितनी रोज लेनी हैं, रोज मैं यहां manual दे देता हूं, और नहीं तो एक index का formula और लगा सकता हूं, कि इस नाम से भी search कर लेगा यह, ठीक है जी, अभी फिलाल मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक ही दे देता हूं, column में मेरा ये formula होगा, match का, बस जी, ठीक है जी, अब बस मुझे इसको ड्रैक करता है, कहां तक जहां तक formula है, अब इसमें भी error आ रही है, तो इस error का formula दे देते हैं, वो अपना काम कर लेगा, अब जब इसको ड्रैक करूँगा, यहाँ पर पहले मैं highest चला जाता हूं, कितना है, इसको यहाँ नीचे ड्रैक करना हूं, मुझे एक चीज, बस बदल दी है यहाँ से, इंडेक्स नमबर, यह जो अपना row नमबर होगा, इसको, तो यहाँ दो कर दूँगा, यहाँ मैं तीन कर दूँगा, यहाँ मैं चार कर दूँगा, अब इसको यहाँ तक पूरे तक ड्रैक कर दिया मैं, पूरा formula, अब देखे क्या होता है, एक, दो, तीन, चार किस चीच का था यही, यह सर रो का था, देखे, offset का formula क्या कर रहा है यहाँ अगर, offset formula में, तो reference पहला यह हो गया, ठीक है जी, अब offset का formula ऐसे work करता है, reference मैंने यह ले लिया, मैंने बोला, zero row और zero column की value दो, तो zero row और zero column में क्या देगा, zero row, zero column यह खुद दी है, मैंने का zero row और one column की value दो, तो zero row यह हुई हमारी, one column यहाँ आगया January, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है, अब वही मैच से हम पता लगा रहे हैं, हमने January से लेकर यहाँ तक data select किया, हमने का कौनसा index position पे, उपर वाला, उसमें बोला one, तो यह offset ने फिर वो one का data दे दिया, अब यह जो manually कर रहे हैं, यह row क data है, अब one बोलने का मतलब है, यहाँ से एक नीचे आया, जेम स्क्रिक, जेम स्क्रिक का दे रहा है, ऐसे लूक स्वाकर, तो यह दूसरे नंबर पे था, तो row का data मैने यहाँ से दिया है, यहाँ पर देखेंगे, तो row ही change किये मैने, ठीक है, जी, row, reference, row यहाँ manual दे दिया, column मैच से उखवालिया, मैच में क्या कर रहा हूँ, इसको find करा रहा हूँ, उपर वाली heading में कि कहाँ पर, reference भी रहेगा, dxon and chess, all the time, जी, हाँ, तो अब यह सारा का सारा जो data है, मेरा हो गया, automatic, अगर मैं यहाँ पर पहांच देता हूँ, यह वहाँ से, इस date के इस आप से ला और यह बोल रहा है, दूसरी position पे, row number 1 है, तो यह उसकी value उठा के मुझे यहाँ से यहाँ दे दे रहा है, ठीक है जी, अब क्या हुआ कि इस data में आ रहा है, filter होके यहाँ से data, और इस data में add क्या कर दिया है, मैंने date का भी fundा, ठीक है जी, तो अब यह पूरा data मेरा dashboard बनाने क के लिए तयार है, ठीक है जी, तो मैं वहाँ तक जाता हूँ, इसका data को full कर देता हूँ, अब यह पूरा data हो गया, इस पर मुझे क्या लगाना है, अपना चार्ट लगा देना, इंसर्ट करके normal column chart insert कर दिया मैंने, यह सब चाहिए नहीं चाहिए, यह अपनी margin है, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि chart में क्या-क्या function कर रहा है, कैसे कैसे कर रहा है, अब आप देखेंगे, यह chart same वही function करेगा, यह हम चाह रहे थे, हमने region अगर select कर लिया है, यहां से दो, तो यह region के बाद update हो रहा है, क्योंकि full data update हो रहा है, एक से लेकर मैंने का 5 तक यह नहीं year में, तो वैसे ही work कर रहा है, क्योंकि data change हो रहा है, उसके पास कोई और option है नहीं, तो यह chart बस खाली खेल है, इसको copy कर लेते हैं, दूसरे पर साफ सुत्रा यहां तो बहुत गंदगी फैला दी है, अब यहां देखते हैं, बस हमें dashboard में assemble करनी हैं सारी चीज़े, तो यहां पर कोई भी जैसी आपको चाहिए, वैसी लगा लेगे, यहां से यह chart पर, कट करके हैं आले आया, इसको मैंने delete कर दी, इस पर मैं कर रहा हूं format chart area, no fill कर सकता हूं या कुछ भी, solid fill या gradient जो चाहरा हूं, इसको मैं थोड़ा सा look अच्छा दे देता हूं, तो एक chart मैंने यहां set कर दिया, इसकी outline खतम कर दे रहा हूं, border color, no line, close, यह chart इस तरह से दिखाएगा, अब क्या करना है हमें filter add करने हैं, filter के अंदर मैंने बताया था, filter के लिए मैं एक panel add कर देता हूं, simple, यहां से, अब मैंने इसमें एक चीज़ बताई थी, कि अगर आपको radio button use करने हैं, तो आपको उनको group box के अंदर डालना पड़ेगा, तो separate use होंगे, अब group box में एक पर मैं डाल देता हूं, पहला जो है region का, इसको चाहूं तो मैं 3D look दे दू थोड़ा सा तो ठीक ठाक लगेगा, यह 3D look में आ गया, इसके अंदर मैंने अब radio button पटाफट डालना, यह radio button है, कितना हमारा radio button जो है, region के हमारे 5 option रहेंगे, star, east, north, west, southwest, तो यह 5 option जो है, मैं यहाँ पर लिख दूँगा, इनको पुरा सा set कर लेंगे, इनको align कर लूँगा, alignment डवलफर में है कि नहीं है, alignment का हिसाब किता भी नहीं है, तोड़ी कोई बात नहीं, वैसे manual denial कर लेते हैं, ठीक है, कर लेका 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 लेक तो यहां मैंने option आये इनका नाम कर लेंगे पहले वाले को तो हम direct all देते हैं ठीक है जी दूसरे वाले का नाम जो भी है यहां से देखके क्या है दूसरे वाले का नाम East North South West करके तो East East North का नाम South और West अब मुझे क्या करना है इनका जो cell link देना है format control में जाके cell link मैंने यहां पर इससे related यहां से दे देना है कौन सा region वाला यह दे दिया अब ओके यहां बस अब क्या करेंगे हम जैसे यहां पर क्लिक करेंगे जैसे ही यहाँ पर अपने filters पर click करेंगे यह data filter होने लगेगा ठीक है sir हो रहा है क्योंकि यह all कर रहे हैं तो एक return करेगा यहाँ पर जैसे all को select किया तो यहाँ पर एक return कर रहा है और जैसे ही दूसरे को select करेंगे तो तो वहाँ दो return करेगा ठीक है जी दो क्या करेगा वह इसमें से घूंडेगा दूसरे नंबर पर कौन है दूसरे नंबर पर आया तो यहां पर यहां पर एक्टिवेट हो गया कि इस्ट का डाटा ढूंदो तो यहां पर time duration क्या है उसके हिसाब से यह data ist का है मिलना है आपको, ठीक है sir, hello, hello, हम बोली बोली, तो यह एक तो आपका यह हो गया, एक filter मैंने यह लगा दिया, इसी तरह से बाकि आपके दो filter और लगेंगे, दूसरी चीज़े मैं आपको यह दिखाता हूं कि combo box में यह दोनों कैसे fit की जाएंगे, combo box में बहुत ही असान है, आप जब भी पहले तो radio button जब भी use करेंगे, अगर आप individual, इनका selling एक साथ चाहते है तो इनको group box के अंदर रखें, तभी independent work कर पाएंगे, otherwise क्या होगा, लब आपको अलग से ऐसा group बनाके, फिर वहाँ आप customer या अगला है तो इसके अंदर वो डालिए, तो वो अलग से चलेंगे, otherwise दिक्कत करेगा आपको, customer का आप यहाँ पे डालेंगे group box है, बाकी मैं दिख जाता हूँ कि अपना combo box, एक start month के लिए, एक end month के लिए, अब यहाँ से choose करेंगे, इसके अंदर क्या करेंगे, हम format control पे जाएंगे, input range, input range में हमें, यहाँ पे हमने अलग से वो रखा था, यह पूरी list, मन्त की, मन्त की पूरी list जहाँ तक है, उठा लेंगे, इसल लिंक जो है, start वाले के लिए, यहाँ पे हमने start वाले के लिए, यहाँ से ले रखा है, ठीक है जी, अब क्या होगा, इसमें, यह उस से ले लेने लगेगा, ठीक है, end वाले के लिए, format control, सेम चीज करेंगे, link, data वहीं से उठेगा, सारा, sell link में data वहीं से उठेगा, input range में, और sell link इसका change हो जाएगा, end date पे, ठीक है, अब यह क्या करेगा, यहाँ से नंबर जो भी selection होगा, उसका नंबर यहाँ दे देगा, उसके नंबर पर बेस पर यहाँ से मंद्ध चूज कर लेगा, तो मैंने चूज किया यहाँ, जन्वरी, और यहाँ से चूज कर लिया, last से अक उपर, यहाँ से मैं कुछ भी देता जाओंगा, वह ऐसा, start date and date की तरह selection देगा, ठीक है जाएगा, फुल कहता हूँ, तो फुल यहाँ से लेकर यहाँ तक, यह पूरा उठा लिया, ठीक है सर, यह चीज़ समझा ही सर, हलो, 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 नरेज जी, हाँ जी, तो यह समझा है, हाँ, क्लियर रोगे, तो चलिए बाकी जो बचा-कुचा है, इस पर हम फिर बाद में करेंगे, ठीक है सर, संडे को स्पेशल, एक बार और रिव्यू ले लेंगे, अभी आपको मैंने कंट्रोल से अटेच करना बता दिया, अब उसका लॉजिक कैसे फिट करेंगे, कि सेल्स के साथ, जो मैंने यह वाला दिया है, इसका मैं बताऊंगा आपको, ठीक है जी, बता देता हूँ, अभी भी कोई बड़ा नहीं है, जो हमने यलो ग्रीन बनाये थे, और यहाँ पर पॉइंटर लिया था, यहाँ पर पॉइंटर से पहले एक नंबर लिया था, उसको क्या करना है, हमने टोटल सेल लेनी है, यानि उपर का सब का सम कर ल परसंटेज एक से सो तक ही आएगी, तो जैसे ही यहाँ पर फिल्टर चीन जोगा, तो जो हमारा जो चार्ट है वो इस पर बना हुआ है, ठीक है सर, तो यह चीज वहाँ एफेक्ट कर देगी, मतलब यहाँ पर अलग अभी 21 परसंट है, अगर कोई और फिल्टर होता है, यह हमार लीजे 10 आ गया, तो यहाँ अपने आप 8 परसंट है, क्योंकि यह इसका 8 परसंट है, यहाँ 8 परसंट आ गया, ऐसे डैश्बोर्ड में तुरंट चेंज हो गया 8 परसंट है, ठीक है जी, ठीक है, तो यह सिंपल है, बाकि इसको एक बार और, अब ट्राइ कीजिएगा, अगर ना बने तो फिर बताईया, ठीक है साथ? ठीक है मैं ट्राइक करता हूँ, ठीक है न? ठीक है साथ, ठीक है साथ, ठीक है थेक्स, गूद नाइट, गूद नाइट